Sai structures India SSI food carts, एक नई दिशा। साथियों ओम साई राम। साई स्ट्रक्चर्स इंडिया यानी SSI Food Carts में मैं Naresh Madaan आपका हार्दिक स्वागत करता हूं और लेकर चलता हूं आपको एक आज और नए सफ़र, नई दिशा की ओर, नए वर्ष की ओर। साथियों 2022 खत्म होने को है, नया साल 2023 शुरुआत होने वाली है। 2023 के लिए मैंने एक बहुत ज़बरदस्त धमाका आपके लिए पेश करने का प्रयास किया है। कृपया इस वीडियो को पूरा देखिएगा और उसके बाद कमेंट कीजिएगा कि आपको कैसा लगा, हमारा ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा। SSI Food Cart द्वारा नए साल के लिए एक अनूठा प्रयास, मुझे उम्मीद है आप हमारे बाकी प्रोडक्ट्स की तरह इसे भी पसंद करेंगे। आपको बैकग्राउंड में रेल की आवाज़ तो ज़रूर आ रही होगी। ये देखिए हमारा नया प्रोडक्ट SSI Food Express. ये फूड ट्रेन हमने बनाकर दिल्ली से बीकानेर के लिए रवाना की। साथियों SSI का प्रयास हमेशा कुछ ना कुछ नया और अलग करने का होता है। इस बार मैं एक और कोशिश की है कुछ नया करने की। कृपया कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस, हमारे आने वाले नए प्रोडक्ट्स आपके पास सबसे पहले पहुंच सकें। ये है राजस्थान का मशहूर शहर बीकानेर। इस शहर के बीचों बीच ये एक हेरिटेज प्रॉपर्टी थी लिली पॉन्ड, जिसका नाम बदलकर इन्होंने रखा है Bikana चौपाटी, जिसे हमारे क्लाइंट राम सिंह बिश्नोई जी ने लीज पर लिया गवर्नमेंट से और इसकी सुंदरता का जिम्मा अपने ऊपर लिया। मैं आपको बताऊं, जब मैं पहली बार ये साइट देखने के लिए गया था, जब मुझे यहाँ पर बुलाया गया था, तो इसका पानी इतना गंदा था, मुझे उम्मीद नहीं थी कि राम सिंह जी इतना अच्छा रिजल्ट ला पाएंगे। ये देखिए हमारे राम सिंह जी आपको बताएंगे इसके बारे में।
सब राम बिश्नोई है, नोखा को रहने वाला हूँ मैं। आ चीज़ मैं लगभग छः सात महीना पहला देखी है बीकानेर महीने अपने अठे पौंड है बनेड़ो, रख रखाव री वजह हूँ या फिर अठे मेंटेनेंस री वजह हूँ काफ़ी गंदगी, मछलियाँ मर रही लगातार। इस बारे में आप सोचो कि भाई कुछ एक नयो शहर रे वास्ते एक पिकनिक स्पॉट तैयार कर सका जगह माते फैमिली आ सके।
उसके बाद इन्होंने रात दिन मेहनत करके इसको खूबसूरत बना दिया। हमने भी फूड कार्ट बनाकर इन्हें दी, जो कि एक रेल से इंस्पायर्ड है, और इनके प्रोजेक्ट पर हमने भी चार चांद लगा दिए। आपको ये रेल इंडियन रेलवे के किस रेलगाड़ी की याद दिला रही है आपको ये फूड रेल, एक बार कमेंट जरूर कीजिए।
अरे कहना क्या चाहते हो?
चलिए आपको इस बीकानेर एक्सप्रेस का पूरा चक्कर लगवाता हूँ। ये देखिए, शुरुआत में हमने इसके साथ रेल का इंजन के साथ ड्राइवर कैबिन, धुआं निकलने के लिए हमने एक चिमनी दी है। ये देखिए एक height adjustable glow sign board. इस ग्लो साइन बोर्ड के होने से ये रेलगाड़ी दूर से ही दिखाई देगी, दूर से ही पता चलेगा इसकी रोशनी से कि ये कहाँ खड़ी है। अपने कस्टमर को अट्रैक्ट करेगी, ये मेरा दावा है।
भाई बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
राजस्थान की एक मशहूर ट्रेन पर इंस्पायर्ड है ये। ये फूड रेल देखिए, हर बोगी के पीछे और आगे, हर बोगी के पीछे और आगे राजस्थान के कल्चर से रिलेटेड पिक्चर्स और स्लोगन्स दिए गए हैं। इसकी ब्रांडिंग पर खास ध्यान दिया गया है और इसमें अलग-अलग डिब्बे पर या बोगी पर अलग-अलग नाम देकर उसी तरह का फास्ट फूड बनाकर सेल किया जाएगा। ये देखिए इस फूड रेल में क्या-क्या बनाया जा रहा है। इसकी विंडोज को ओपनेबल रखा गया है ताकि यहाँ से सर्विस की जा सके। सर्विस विंडो के नीचे और ऊपर ग्लो साइन बोर्ड दिए गए हैं जो कि इस डिब्बे और बोगी के फास्ट फूड को रिलेट करते हैं, उसके मेन्यू को दिखाते हैं कि किस बोगी में क्या पक रहा है। जैसा कि ये मोमो जोन और उसी से रिलेटेड पिक्चर्स। जैसा कि मैंने आपसे पूछा था किस ट्रेन से इंस्पायर्ड है ये, तो सुनिए राम सिंह जी ने क्या बताया।
ट्रेन आ फास्ट फूड री ट्रेन है और जिकेर मायने अलग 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 फास्ट फूड तैयार हुई। आ ट्रेन आपा वैसे थे अगर ये थीम देखो तो जिकी पैलेस ऑन व्हील्स चालिया करे राजस्थान रे मायने बी टाइप रो तैयार करने की कोशिश करी इन्हें। और बीर मायने है फास्ट फूड सारो अलग अलग काउंटर है फास्ट फूड रा जकेर मायने आपनो स्टाफ है जो फास्ट फूड तैयार करी और पब्लिक है जकी अठे सर्विस ले सके फास्ट फूड री। और।
जी हाँ, इसमें जो भी ग्राफिक्स तैयार करते हुए मैंने पैलेस ऑन व्हील्स को दिमाग में रखा था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक तो बनता है दोस्त। सबसे पहले है बारबेक्यू। बारबेक्यू से रिलेटेड ये देखिए ग्लो साइन बोर्ड, जिसमें ये चाप वगैरह जो भी ये बनाएंगे उस पे बेचेंगे। ये ग्लास विंडो ओपनेबल है। इसके बाद का जो बोगी या डिब्बा है उसका नाम है पाव भाजी जोन। इसमें पाव भाजी बनेगी और उसी तरह से ग्लो साइन बोर्ड भी पाव भाजी से रिलेटेड ही मिलेंगे आपको, ताकि सामने वाले कस्टमर को पता चल जाए कि पाव भाजी की डिलीवरी कहाँ से होनी है। इसी तरह से बारबेक्यू की डिलीवरी कहाँ से होनी है। बोगी के दोनों तरफ आगे और पीछे राजस्थान से रिलेटेड, उसके कल्चर से रिलेटेड हमने दिए हैं पिक्चर्स। ये है चाट जोन। चाट से रिलेटेड ग्लो साइन बोर्ड और उसी तरह से ट्रेन के ग्राफिक्स पर देखिए किस तरह से काम किया हुआ। विंडो के दोनों साइड पर graphic designing, glow sign board के नीचे ग्राफिक डिजाइनिंग। इसके बाद का जो जोन है वो है डोसा जोन। साउथ इंडियन लोगों की पसंद डोसा जोन। राजस्थान में साउथ इंडियन डिशेज बहुत ही कम मिलती हैं, इसलिए वहां पर इसकी डिमांड बहुत ज्यादा है और इसको बहुत शौक से खाते हैं लोग। इसके बाद पीछे आ रहा है मोमो जोन। अगली बोगी मोमो जोन। मोमोज का नाम आते ही मुंह में पानी आ जाता है आज की यंगस्टर्स की, इसलिए इसकी भी बहुत अच्छी रिक्वायरमेंट है। आज की युवा वर्ग की खास कमजोरी है। मोमो जोन पार करेंगे तो पीछे आएगा चाइनीज जोन। चाइनीज से रिलेटेड ग्लो साइन बोर्ड और उसी तरह से इसके अंदर चाइनीज से रिलेटेड इक्विपमेंट। इक्विपमेंट्स मैं अभी आपको थोड़ी देर में दोबारा से दिखाऊंगा जब ट्रेन के उस साइड सफर करेंगे। ये देखिए अब इसके पीछे पीछे आ रहा है पॉपकॉर्न और स्वीट कॉर्न। टाइम पास करने के लिए पॉपकॉर्न से बढ़िया और सस्ता कुछ भी नहीं होता। सबसे सस्ता सबसे बढ़िया टाइम पास करने के लिए पॉपकॉर्न। उसी तरह से ग्लो साइन बोर्ड और साथ में ग्राफिक डिजाइनिंग जैसा कि हमने हर बोगी पर किया। इसमें एक पॉपकॉर्न मशीन और एक स्वीट कॉर्न मशीन दोनों लगाई गई हैं। दोस्तों अगर आपको इस तरह की Carts का ऑर्डर करना हो या आप भी इंटरेस्टेड हो इस तरह के बिजनेस में तो दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए। मेरी रिक्वेस्ट है बार बार एक ही रिक्वेस्ट करता हूं कि व्हाट्सएप आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन कॉल आप ऑफिस आवर्स और वर्किंग डेज में ही किया करें। अब चलते हैं ट्रेन की दूसरी साइड। सबसे पहले इंजन में हमने एक बारबेक्यू लगाया है। इंजन का जो शेप दिया है, इस बारबेक्यू में सीख बनाई जाएंगी। इसके पीछे जो ड्राइवर केबिन है, ड्राइवर केबिन में एक बर्नर लगाया गया है जिस पर तवा लगाया जाए और तवा आइटम बनाई जाए। वैसे राजस्थान में लोग नॉनवेज कम खाते हैं, मगर इनका प्लान सोया चाप और सोया आइटम्स और पनीर टिक्का वगैरह बनाने का है, जो कि अच्छा स्कोप निकलेगा इसका। इसके पीछे का डिब्बा पाव भाजी के लिए, हमने पाव भाजी के लिए इसमें बर्नर और साथ में उससे रिलेटेड जितने भी जीएन पैन की जरूरत थी सब दिए। इसके टेबल टॉप पे ओपनेबल विंडो है जहां से सर्विस की जा सकेगी। पाव भाजी के बाद आती है हमारे चाट जोन। चाट से रिलेटेड आलू की टिक्की और भल्ला पापड़ी वगैरह के लिए cold bain Marie plus GN pan, जो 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 इसमें चाहिए सब लगाए गए हैं। डोसा के लिए देखिए, डोसा के लिए दो राउंड बर्नर, उसके ऊपर 16 एम एम के दो तवे, एक तवा चकोर है। सांबर के लिए और चटनी वगैरह के लिए अलग अलग जीएन पैन, बैटर के लिए अलग से जीएन पैन लगाया गया है, जिससे कि पूरी तरह से इस पे काम किया जा सके। ऊपर छत पर भी एक स्टोरेज दी गई है। डोसा जोन के बाद आया मोमो जोन। मोमो जोन में दो बर्नर हमने स्टीमर के लिए दिए हैं, साथ में डीप फ्रायर दिया है और इसमें एक पिज्जा ओवन भी लगाया। ये देखिए पिज्जा ओवन ऊपर हैंग कर दिया छत पे, जिससे कि इस छोटी सी कार्ट में इनका मेन्यू बढ़ा दिया। तंदूरी मोमोज के लिए एक स्लाइडिंग ग्रिलर दिया गया है, जिसमें कि सीख में लगाकर मोमोज तंदूरी किए जाएंगे। मोमोज के बाद आएगा चाइनीज जोन। चाइनीज जोन में भी तीन बर्नर और उससे रिलेटेड जीएन पैन, जितने जरूरत पड़े रॉ मटेरियल रखने के लिए, चटनी प्याज के लिए सब तरह के हमने प्रोवाइड करा के दिए। लाइट पे अलग से काम किया, सारी लाइट कलरफुल हैं। सबसे लास्ट में आया पॉपकॉर्न और स्वीट कॉर्न, एक पॉपकॉर्न मशीन, एक sweet corn machine, service window साथ में। अभी इससे रिलेटेड कुछ और बोगीज बन रही हैं जो कि इसको एक्सटेंड करने का आगे प्लान है, वो जब आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। आपको मेरा ये नए साल का तोहफा कैसा लगा कृपया कमेंट करके जरूर बताइए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने उन दोस्तों के साथ, ताकि ये वीडियो उस शख्स तक पहुंच सके जिसको इसकी जरूरत है। मिलते हैं साल 2023 में कुछ नए धमाकों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।